तो गाइस, हम लोग staffing चैप्टर कंटिन्यू कर रहे थे और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे selection and training and development के बारे में और आज ही के वीडियो में हम ये चैप्टर फिनिश कर देंगे। तो देखो, सबसे पहले बात करेंगे हम सिलेक्शन की कि सिलेक्शन क्या होता है। तो सिलेक्शन का मतलब होता है कि जितने भी कैंडिडेट्स आए हैं जॉब्स के लिए अप्लाई करने के लिए, उनमें से स्वीटेबल पर्सन को सिलेक्ट करना, उनमें से बेस्ट पर्सन को सिलेक्ट करना। मतलब रिक्रूटमेंट वाली स्टेज में जितने भी लोगों को बुलाया था, भाई आप आओ और जॉब्स के लिए अप्लाई करो, उनमें से जो स्वीटेबल पर्सन होगा उसको चूज़ करना, सिलेक्ट करना, इसे कहा जाता है सिलेक्शन। अब selection process की अगर बात करें कि क्या-क्या स्टेजेस होती हैं सिलेक्शन करने के लिए, तो सबसे पहला है preliminary screening. Now preliminary screening का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जो भी अनक्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं उनको पहले ही एलिमिनेट कर देना। मतलब देखो, मान लो 2000 कैंडिडेट्स आए इंटरव्यू देने, अब अगर 2000 कैंडिडेट्स का इंटरव्यू लेने बैठेंगे तो कितना टाइम लग जाएगा और सिलेक्शन भी नहीं हो पाएगा सही तरह से। तो सबसे पहले क्या करेंगे, उन 2000 लोगों में से पहले ऐसे लोग देखेंगे जिनमें वो क्वालिटीज़ नहीं होंगी, मतलब जो क्वालिटीज़ ऑर्गेनाइजेशन के लिए चाहिए, ठीक है। बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉयज़ या कैंडिडेट्स होंगे जिनमें वो क्वालिटीज़ नहीं होंगी, वो स्किल्स नहीं होंगी, तो उनको पहले ही एलिमिनेट कर देना, उन्हें पहले ही हटा देना, क्योंकि मतलब ही नहीं है उनका इंटरव्यू लेने का जब उनमें वो स्किल है ही नहीं जिसकी ऑर्गेनाइजेशन को एक्चुअल में ज़रूरत है। तो क्या करना, उनको एलिमिनेट कर देना। तो जो अनक्वालिफाइड कैंडिडेट्स होंगे उनको एलिमिनेट कर देना, उन्हें हटा देना। क्या होता है, मान लो कि एक ऑर्गेनाइजेशन में 2000 लोग इंटरव्यू देने गए, अब 2000 लोगों का इंटरव्यू लेने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो क्या करते हैं, जो एचआर होते हैं, जो इंटरव्यू लेते हैं, वो क्या करते हैं, पहले ही बोलते हैं कि जिनके टेंथ में 80 अबव थे वो आगे आओ। तो अब उन 2000 में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके 80 अबव नहीं होंगे टेंथ में, 500-600 लोग मान लो ऐसे हैं जिनके 80 अबव नहीं हैं, तो वो तो पहले ही हट गए। बचे कितने, 1300 लोग। अब उन 1300 लोगों में से भी वो लोग बोलेंगे, जो एचआर होंगे वो बोलेंगे कि अब वो लोग आगे आओ जिनके ट्वेल्थ में 70 अबव थे। तो अब ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनके शायद ट्वेल्थ में 70 अबव ना हो, तो मान लो कि ऐसे 400 लोग हैं, तो वो 400 लोग भी हट गए, बचे कितने, 900 कैंडिडेट्स बचे। तो अब कहाँ अगर 2000 कैंडिडेट्स का इंटरव्यू लेने बैठते तो कितना टाइम लगता, लेकिन अब सिर्फ 900 कैंडिडेट्स का इंटरव्यू लेना है। तो ये किया जाता है, मतलब पहले ही देख लिया जाता है कि जिस स्किल की, जिस क्वालिटी की ऑर्गेनाइजेशन को ज़रूरत है वो क्वालिटी है या नहीं है कैंडिडेट के अंदर। अगर है तो ठीक है, नहीं है तो पहले ही उसे एलिमिनेट कर दो, ठीक है। देन नेक्स्ट है selection test. Now selection test मतलब रिटन टेस्ट लेना कैंडिडेट्स का। अगर वो प्रीलिमिनरी स्क्रीनिंग वाली स्टेज पे पास हो चुके हैं, अब वो नेक्स्ट स्टेज पे आते हैं। अब क्या होता है, उनका रिटन टेस्ट होता है पेंसिल और पेपर के थ्रू। तो उसमें कौन-कौन से टेस्ट आते हैं, इंटेलिजेंस टेस्ट। इंटेलिजेंस टेस्ट मतलब आईक्यू लेवल देखना कि एक कैंडिडेट का आईक्यू लेवल क्या है।
वो न्यू स्किल्स को कितनी जल्दी सीख पाता है, उसकी एबिलिटी क्या है, उसका पोटेंशियल क्या है, फ्यूचर में वो ऑर्गेनाइजेशन में कैसा परफॉर्म करेगा, वो आता है इंटेलिजेंस टेस्ट में। नेक्स्ट है एप्टीट्यूड टेस्ट। एप्टीट्यूड टेस्ट मतलब ability of the candidate to learn new skill. एक जो कैंडिडेट है उसमें क्या एबिलिटी है, क्या पोटेंशियल है कि वो न्यू स्किल्स को सीख सके, मतलब न्यू स्किल्स को सीखने की कितनी एबिलिटी है उसके अंदर, कितनी जल्दी वो न्यू स्किल्स को सीख पाएगा, वो आ जाता है एप्टीट्यूड टेस्ट में। थर्ड है पर्सनैलिटी टेस्ट। पर्सनैलिटी टेस्ट मतलब उसका पूरा पर्सनैलिटी टेस्ट लेना, मतलब उसके बिलीफ्स, उसकी रिलीजन एंड उसकी वैल्यूज़ और उसकी मैच्योरिटी लेवल, ये सब आ जाती है पर्सनैलिटी टेस्ट में कि वो कितना ज़्यादा मैच्योर है, उसमें कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंस है, सिचुएशन को कैसे वो हैंडल कर पाएगा, ठीक है। देन आता है ट्रेड टेस्ट। अब ट्रेड टेस्ट का मतलब क्या होता है कि भाई जब वो उस टाइम पे रिटर्न टेस्ट दे रहा है तो उस टाइम पे उसके अंदर कितनी एबिलिटी है, उस टाइम पे उसके अंदर कितनी स्किल्स हैं, उस टाइम पे उसके अंदर कितनी क्वालिटीज़ हैं, ये आ जाता है ट्रेड टेस्ट में, मतलब एग्जिस्टिंग क्वालिटीज़ या existing skills of the candidate, candidate के अंदर अभी फ़िलहाल कितनी स्किल्स हैं। देन आता है इंटरेस्ट टेस्ट। इंटरेस्ट टेस्ट का मतलब होता है कि इंटरेस्ट को जानना, एम्प्लॉयज़ के इंटरेस्ट को जानना बहुत ज़रूरी है। जो कैंडिडेट्स आए हैं जॉब्स के लिए उनका इंटरेस्ट जानना कि वो किस फील्ड में ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो उन्हें उसी के अकॉर्डिंगली काम देना, उसी के अकॉर्डिंगली उनको जॉब्स देना। तो ये हमने सिलेक्शन टेस्ट की बात की। देन जो थर्ड प्रोसेस है वो है एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू। अब अगर ये दोनों हर्डल्स को क्रॉस कर दिया है तो अब आता है एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू पे, मतलब फाइनली इंटरव्यू लेना, in depth conversation between interviewer and interviewee. Interviewer मतलब जो इंटरव्यू ले रहा है और इंटरव्यूई मतलब जो इंटरव्यू दे रहा है, तो उनके बीच में कॉन्वर्जेशन होती है जो वर्बल होती है, ठीक है। इन दोनों के बीच में क्या होना, कॉन्वर्जेशन होना। इसमें क्या होता है, जो इंटरव्यूअर होता है वो इंटरव्यूई के बारे में जानता है कि वो किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्टेड है और उसका इंटेलिजेंस क्या है, उसकी पर्सनैलिटी पूरी चेक की जाती है, उसका कॉन्फिडेंस लेवल देखा जाता है। एट द सेम टाइम जो इंटरव्यूई है वो भी ये जानने की कोशिश करता है कि उसको कितना पे किया जाएगा, उसको वर्किंग कंडीशंस कैसा दिया जाएगा, कितने आवर्स तक उससे काम निकलवाया जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आ जाती हैं एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू में। देन आता है रेफरेंस एंड बैकग्राउंड चेक्स। जो इंटरव्यू है, जो कैंडिडेट है, उसका बैकग्राउंड चेक करना कि जहाँ पे वो पहले काम करता था वहाँ पे उसने किस तरह से काम किया है, वहाँ पे उसकी रेप्यूटेशन क्या थी, या फिर जिस यूनिवर्सिटी से वो आया है उस यूनिवर्सिटी में उसकी क्या इमेज थी, उसका पूरा बैकग्राउंड चेक करना, उसका कैरेक्टर चेक करना। तो ये आता है रेफरेंस एंड बैकग्राउंड चेक्स में। अब रेफरेंस का मतलब क्या है, तो देखो क्या होता है यहाँ पे, जो वो एम्प्लॉयर होता है या जो इंटरव्यूअर होता है वो कहता है कैंडिडेट से कि आप अपने किसी रेफरेंस का हमें नंबर दो। रेफरेंस मतलब किसी जान पहचान वाले का। लाइक अगर आप अभी तक इस कंपनी में काम करते थे तो इस कंपनी के एम्प्लॉयर का हमें नेम बताओ, एड्रेस बताओ और उसका फ़ोन नंबर दो। क्यों मांगते हैं ये सारी चीज़ें? सो that वो उस पर्सन के थ्रू, उस रेफरेंस के थ्रू इंटरव्यूई के बारे में जान सकें कि जहाँ वो पहले काम करता था वहाँ पे उसकी क्या इमेज थी, अगर वो किसी यूनिवर्सिटी से आया है तो वहाँ पे उसकी क्या इमेज थी, ये सारी चीज़ें देखना, वहाँ पे वो कितना डिसिप्लिन में काम करता था। तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए जो इंटरव्यूअर होता है वो कैंडिडेट से कोई रेफरेंस के बारे में पूछता है कि अगर आप कोई रेफरेंस के बारे में हमें बता सको तो। देन आता है सिलेक्शन डिसीजन। अब फाइनली सिलेक्शन का डिसीजन लिया जाता है कि इस पर्टिकुलर कैंडिडेट को हमें सिलेक्ट करना है या नहीं करना है। अगर ये सारे हर्डल्स इजीली क्रॉस कर लिए हैं और इंटरव्यूअर को लगता है कि इस इंसान के अंदर वो क्वालिटी है जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन को ग्रो करने में हेल्प करेगी, तो फिर उसे सिलेक्ट कर लिया जाता है। देन आता है मेडिकल एग्जामिनेशन, मतलब जो कैंडिडेट है उसका मेडिकल एग्जामिनेशन लेना, उसका मेडिकल टेस्ट लेना, क्योंकि जो कैंडिडेट है उसे बहुत ज़रूरी होता है कि वो अपना मेडिकल टेस्ट दे कि वो फिट है या नहीं है। अब मान लो कि वो फिट है ही नहीं, महीने में बहुत बार बीमार रहता है, तो इससे पूरा अफेक्ट किसको पड़ेगा? ऑर्गेनाइजेशन को। वो काम तो करेगा नहीं, उल्टा छुट्टियां ज़्यादा करेगा। तो इस चीज़ के लिए मेडिकल एग्जामिनेशन लेना बहुत ज़रूरी होता है कैंडिडेट का। देन जो सेवेंथ प्रोसेस है वो है जॉब ऑफर। अगर लगता है कि वो फिट है, अच्छी तरह से काम कर लेगा, तो फाइनली उसको जॉब ऑफर कर दी जाती है। एक अपॉइंटमेंट लेटर भेजा जाता है इंटरव्यूई को, सो दैट वो कंफर्म कर सकें कि भाई वो आएगा या नहीं आएगा। मतलब एक अपॉइंटमेंट लेटर भेजा जाता है कि भाई आपको हमने सिलेक्ट कर दिया है, अब आप इस डेट से आके ज्वाइन कर लेना और आपको इतने आवर्स काम करना है, सारी चीज़ें उसमें लिखी रहती हैं। देन आता है contract of employment. Contract of employment एक तरीके का बोल सकते हो कि एग्रीमेंट होता है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में, जो कैंडिडेट है वो और एम्प्लॉयर, इन दोनों के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें सारी टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी रहती हैं कि जो एम्प्लॉय है उसको कितना पे किया जाएगा, कितने आवर्स उसको काम करना है, उसको वर्किंग कंडीशंस क्या प्रोवाइड की जाएंगी और उसको कौन-कौन से नॉन फाइनेंशियल बेनिफिट्स दिए जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें लिखी जाती है उस कॉन्ट्रैक्ट में, यानी जितनी भी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं। सो आई होप आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो सिलेक्शन वाला टॉपिक यहीं ख़त्म होता है। नेक्स्ट है training and development. सिलेक्शन कर लिया एम्प्लॉय का, ठीक है, उसको सिलेक्ट कर दिया, लेकिन अब उसे training देना भी तो ज़रूरी है। अभी तक तो वो उस हिसाब से ही काम करेगा जहाँ पे वो पहले काम करता था, लेकिन अब ज़रूरी है कि वो हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंगली काम करे, हमारे वर्किंग कंडीशन के हिसाब से काम करे, हमारे एनवायरनमेंट के हिसाब से काम करे। तो उसको training देना, training मतलब increasing the knowledge, skills and abilities of employees. Employees की स्किल्स को, एबिलिटीज़ को अपग्रेड करना, इंक्रीज करना, नॉलेज अपग्रेड करना, ठीक है।
और development का मतलब क्या होता है? ओवरऑल ग्रोथ, एम्प्लॉय को ओवरऑल ग्रो करना, मतलब उसको इतना तैयार कर लेना कि फ्यूचर में अगर उसकी पोजीशन भी चेंज की जाए तो उसे दिक्कत नहीं आनी चाहिए, वो इजीली दूसरी पोजीशन को भी लेने के लिए तैयार हो जाए, इजीली वो दूसरी पोजीशन में भी काम कर सके। तो मतलब ओवरऑल ग्रो करना एक एम्प्लॉय को, तो training और development इसे कहा जाता है। अब देखो ऑर्गेनाइजेशन को क्या बेनिफिट्स मिलेंगे training के। अगर एम्प्लॉय को training दी जाती है तो इसके बेनिफिट ऑर्गेनाइजेशन को क्या मिलेंगे, मतलब क्या-क्या बेनिफिट्स ऑर्गेनाइजेशन को मिलते हैं। तो सबसे पहला इफेक्टिव यूज़ ऑफ रिसोर्सेज। अगर एक एम्प्लॉय ट्रेंड होगा, अगर उसे training दी गई होगी तो उसे पता है कि कितने रिसोर्सेज का यूज़ करना है, तो वो रिसोर्सेज को इफेक्टिवली ही यूज़ करेगा, वो कोशिश करेगा कि ऑप्टिमम वे में, अ, जो है वो रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर सके। दैट मीन्स वो वेस्टेज बिल्कुल नहीं करेगा। तो इससे किसको फ़ायदा मिलेगा? ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है। देन आता है इंक्रीज्ड प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी एम्प्लॉय की बढ़ेगी, वो क्वालिटी भी ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाएगा और क्वांटिटी भी अच्छी प्रोड्यूस कर पाएगा, मतलब अच्छी सॉरी अच्छी क्वालिटी प्रोड्यूस कर पाएगा और क्वांटिटी ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाएगा, ठीक है। तो इससे किसको फ़ायदा मिलेगा? ऑर्गेनाइजेशन को। भाई अगर प्रोडक्टिविटी एक एम्प्लॉय की बढ़ रही है तो फ़ायदा तो ऑर्गेनाइजेशन को ही मिलना है। देन आता है थर्ड, प्रिपेयर फ्यूचर मैनेजर्स। अगर एम्प्लॉय को training दी जाएगी और उसे डेवलप किया जाएगा तो फ्यूचर मैनेजर्स तैयार होते जाएंगे। वो अब ट्रेंड हो चुका है, फ्यूचर में अगर उसको थोड़ी, अ, हाई लेवल की पोजीशन भी दी, दी जाएगी तो वो इजीली काम कर लेगा। फोर्थ है boost morale of employees. Employees का जो मोराल है, मतलब जो कॉन्फिडेंस लेवल है एम्प्लॉयज़ का, वो इंक्रीज होता है। उनको अपनी जॉब और ज़्यादा अच्छी लगने लगती है जब उनको training मिलती है। तो मैथ्स के क्वेश्चंस आप लोग सॉल्व करते हो, नहीं आते हैं तो मैथ्स अच्छी नहीं लगती है, ठीक है। अगर मैथ्स के क्वेश्चंस नहीं आते हैं तो आपको मैथ्स अच्छी नहीं लगती है। लेकिन अगर कोई ट्यूटर अच्छा मिल जाए पढ़ाने वाला जो मैथ्स में अच्छी आपको training दे सके तो मैथ्स कितनी अच्छी लगने लगती है। यहाँ पे भी सेम वही होता है। अगर अपने जॉब से रिलेटेड training मिलेगी तो जॉब और ज़्यादा अच्छी लगने लगेगी, मतलब जॉब और ज़्यादा अच्छी लगने लगेगी, सेटिस्फेक्शन मिलेगा उस जॉब से। तो यही बोला है कि जो मोराल है एम्प्लॉयज़ का वो इंक्रीज़ होता है और ज़्यादा एंथुसियास्टिक होते हैं वो काम करने में। नेक्स्ट आता है better response to changing environment. अगर एनवायरनमेंट चेंज हो रही है, क्योंकि देखो क्या होता है ना, एम्प्लॉयज़ जनरली चेंजिंग एनवायरनमेंट में काम करना पसंद नहीं करते हैं, वो एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंगली चेंज होना पसंद नहीं करते हैं। उन्हें लगता है कि हम जैसे काम करते हैं वैसे ही काम करें। लेकिन अगर उन्हें training दी जाएगी तो वो चेंजिंग एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंगली अपने आप को चेंज करने के लिए रेडी रहेंगे हमेशा, मतलब वो चेंजिंग एनवायरनमेंट को अच्छा रिस्पॉन्स कर पाएंगे।
तो ये तो हमने ऑर्गेनाइजेशन के लिए बात की कि ऑर्गेनाइजेशन को ये ये फ़ायदे मिलेंगे training से। अगर हम एम्प्लॉयज़ की बात करें कि एम्प्लॉयज़ को क्या फ़ायदे मिलेंगे अगर उन्हें training दी जाएगी तो, तो सबसे पहला बेनिफिट है इंक्रीज्ड अर्निंग्स। अर्निंग्स किसकी इंक्रीज होगी? एम्प्लॉयज़ की। अगर उनमें ज़्यादा स्किल्स होंगी तो वो ज़्यादा अच्छा काम कर पाएंगे, ज़्यादा अच्छा काम करेंगे तो ज़्यादा कमा पाएंगे, ज़्यादा अर्न कर पाएंगे। तो ये फ़ायदा किसका है? एम्प्लॉयज़ का। नेक्स्ट आता है सेफ्टी ऑफ एम्प्लॉयज़। एक ऐसा एम्प्लॉय जिसको बिल्कुल training नहीं दी हुई है कि कैसे मशीन्स वगैरह यूज़ करनी है, तो एक्सीडेंट होने के चांसेस हैं। लेकिन अगर एम्प्लॉय को पूरे पूरी training दी हुई है कि भाई मशीन्स को ऐसे यूज़ करना है, इस पार्ट को ऐसे यूज़ करना है, मशीन के इस पार्ट को ऐसे यूज़ करना है, उसे सारी training दी हुई है, तो एक्सीडेंट के बहुत कम चांसेस होते हैं। तो training से यही होता है, एम्प्लॉयज़ की सेफ्टी रहती है, एम्प्लॉयज़ बिल्कुल सेफ रहते हैं, एक्सीडेंट के बहुत कम चांसेस होते हैं। And the last one is high morale. यहाँ पे भी वही चीज़, मोराल जो होगा एम्प्लॉयज़ का, कॉन्फिडेंस जो होगा, एंथुजियास्टिक बनेंगे वो और ज़्यादा काम को करने में, मतलब उनका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा, प्लस उनको अपनी जॉब से और ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगा। ठीक है, तो ये हमने बात की बेनिफिट्स की। अब अगर हम बात करें मेथड्स की कि training की क्या-क्या मेथड्स होते हैं, तो दो मेथड्स होते हैं, on the job training, off the job training. On the job training मतलब काम कराते कराते उन्हें training देना, आप उनसे काम भी करा रहे हो प्लस साइड में थोड़ी बहुत उन्हें training भी दे रहे हो, तो उसे कहा जाता है ऑन the job training, यानी कि वर्क प्लेस पे ही training देना। ऑफ द जॉब training मतलब यहाँ पे क्या होता है, पहले आप training लेके आओ then आके काम करो। मतलब ऑफ द जॉब training में क्या होता है, जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको कुछ इंस्टीट्यूशंस पे भेजा जाता है या कहीं पे सेमिनार्स में भेजा जाता है training लेने के लिए, वहाँ से वो training लेके आते हैं, then आके वो काम करते हैं, तो इसे कहा जाता है ऑफ द जॉब training. मतलब एम्प्लॉयज़ को कैंपस में भेजना, इंस्टीट्यूशंस में भेजना training लेने के लिए एंड then उनसे काम करवाना। तो ये दो मेथड्स होते हैं training के। दूसरे अगर कुछ मेथड्स की बात करें कि और क्या-क्या मेथड्स होते हैं training के, तो सबसे पहला है इंडक्शन और ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन जो हम पढ़ चुके हैं, जब एक नया एम्प्लॉय काम पे आता है तो उसको अपने ऑर्गेनाइजेशन के एनवायरनमेंट से फेमिलियर कराना कि ऑर्गेनाइजेशन के क्या-क्या रूल्स हैं, क्या लॉज बने हुए हैं ऑर्गेनाइजेशन में, दूसरे एम्प्लॉयज़ के साथ उसे फेमिलियर कराना, उसकी जान पहचान करवाना कि भाई सुबह ये एम्प्लॉय इतनी बजे आता है, ये एम्प्लॉय इतनी बजे आता है, इसका ये काम है, अगर तुम्हें कोई भी दिक्कत हो तो तुम इसके पास जाना, ये सारी चीज़ें। तो इसे कहा जाता है इंडक्शन या फिर ओरिएंटेशन। नेक्स्ट है vestibule training. Now vestibule training का मतलब होता है कि अगर कोई एम्प्लॉय को हैवी इक्विपमेंट्स यूज़ करने हैं, अगर एक एम्प्लॉय फ्यूचर में हैवी इक्विपमेंट्स यूज़ करने वाला है लेकिन उसके बारे में उसे ज़रा सी भी नॉलेज नहीं है, तो क्या करना, उसको उस चीज़ से रिलेटेड training देना। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उसको उस इक्विपमेंट्स पे ही training दो, कोई भी डमी प्रोडक्ट लाओ और उस पर पहले उसे training दो, देन उसको वो इक्विपमेंट्स यूज़ करने के लिए दो। तो इसे कहा जाता है वेस्टिब्यूल training. मतलब एक ऐसा वर्क प्लेस क्रिएट करना उसके लिए जहाँ पे उसे ओरिजिनल इक्विपमेंट्स पे training नहीं दी जा रही है, जो भी डमी प्रोडक्ट्स होते हैं उस पर उसे training दी जा रही है, ठीक है। देन आता है अप्रेंटाइजशिप training. अप्रेंटाइजशिप training का मतलब क्या होता है कि भाई कोई एक, हाँ मतलब जैसे मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में गई काम करने, ठीक है, तो मेरे मेरे को किसी के अंडर में रख दिया, कोई एक मास्टर है, कोई मतलब मेरा कोई आ, मुझे ट्रेन करने वाला मास्टर है, वो मुझे पूरी training देगा, मुझे गाइड करेगा, तो मुझे किसी के अंडर में रख दिया, ठीक है, इसे कहा जाता है अप्रेंटाइजशिप training. मतलब कोई ऐसा इंसान जो बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, जिसमें बहुत सारी स्किल्स हैं, तो उसके अंडर में किसी नए एम्प्लॉय को रख देना और वो जो नया एम्प्लॉय है वो उसी के गाइडेंस के हिसाब से काम करेगा, जैसा वो बोलेगा वैसा काम करेगा, तो इसे कहा जाता है अप्रेंटाइजशिप training. लास्ट है इंटर्नशिप training. इंटर्नशिप training मतलब जो, अब इंटर्नशिप training का मतलब क्या होता है, कुछ कॉलेज स्टूडेंट्स को या कुछ यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को business फर्म्स में भेजा जाता है training लेने के लिए कि भाई अगर आप फ्यूचर में जॉब करना चाहते हो तो आप इस फर्म में जाओ, पहले training लो एंड then जाके आप कहीं पे काम करना, जॉब करना, तो इसे कहा जाता है इंटर्नशिप training. यहाँ पे क्या होता है, कुछ business फर्म्स क्या करते हैं, इंस्टी-, कुछ इंस्टीट्यूशंस के साथ टाई अप हो जाते हैं, कुछ कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ के साथ टाई अप हो जाते हैं और फिर उस इंस्टीट्यूशन के स्टूडेंट्स को भेजा जाता है उस business फर्म में और वहाँ पे जाके वो स्टूडेंट्स क्या लेते हैं, training लेते हैं, तो इसे कहा जाता है internship training. So I hope आपको आज का वीडियो अच्छे से समझ आ गया होगा। ये चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर आप मेरे Instagram पेज को भी फॉलो कर सकते हो, जहां पे आप अपने डाउट्स डायरेक्टली मुझसे पूछ पाओगे। अगर आपने अभी तक channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ channel को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना। उसके बाद ही आपको मेरे अपकमिंग videos की नोटिफिकेशंस मिलेंगी।